कई बार जो अनजानी परिस्थितियां होती हैं तुम्हारे अंदर ऊर्जा के प्रवाह को मुक्त कर देती हैं। जैसे तुम अचानक किसी नई जगह पर चले जाओ, तुम थोड़ी देर के लिए खुश हो जाते हो, लेकिन तुम फिर अपने पर लौट आते हो तो खुशी ज्यादा देर नहीं रहती। कुछ घंटे, कुछ लोगों के साथ तो कुछ मिनट ही, कुछ लोगों के साथ कुछ घंटे, उसके बाद तुम फिर वापस अपने ऊपर लौट आते हो। बाहर का वातावरण वैसा ही रहता है, तुम दुखी हो जाते हो। ये जो स्ट्रेंज सिचुएशंस हैं, नई परिस्थितियां हैं, वो तुम्हारे अंदर की कंडीशनिंग को ब्रेक करती हैं। नई चीजें, कुछ भी नया देखो तुम्हें उत्साह से भरता है। तुम यहां तक कि तुम नया कपड़ा भी पहनते हो, तुम थोड़ा सा थोड़ी देर के लिए खुश हो जाते हो। तुम कोई नई चीज लेते हो, थोड़ी देर के लिए खुश हो जाते हो, क्योंकि थोड़ी देर के लिए तुम्हारा ऊर्जा स्तर बढ़ता है। इस नएपन पर काम करने के लिए आध्यात्मिक रूप से बहुत प्रयोग किए गए हैं। जैसे यहां पर जो प्रयोग आत्मस्मरण ध्यान का, सेल्फ रिमेम्बरिंग Meditation का हमने लिया हुआ है, वस्तुतः वो इसी Kundalini को जागृत करने का एक प्रयास है, एक एक्टिव Meditation है। वो तुम्हारे अंदर एक धक्का दे देता है। तुम एक खास ढंग से अपनी सांसों को चलने दे रहे हो जिसमें कोई भी आर्डर नहीं है, कोई व्यवस्था नहीं है, और अचानक तुम्हारा मन एक नई स्थिति में आ जाता है। हर उस स्थिति में जहां तुम्हारा मन सिस्टमेटिक हो जाता है, ऊर्जा अवरुद्ध हो जाती है। इसीलिए तुम देखो अनजाने में ही तुम्हारे अंदर एक धक्का लगता रहता है। तुम अपने घर में हो तो घर में जो भी महिलाएं हैं इस बात से अच्छी तरह से वाकिफ हैं, तुम्हारा मन होता रहता है कुछ ना कुछ बदल दें। कभी तुम अपना फर्नीचर बदल देते हो, कभी तुम पर्दे बदल देते हो, कभी कोई सेटिंग बदल देते हो। क्यों? तुम कहते हो अच्छा लगता है। अच्छे लगने में क्या होता है? केवल ऊर्जा बढ़ती।
और अगर तुम अपने ऊर्जा को आंतरिक रूप से ही बदल चुके हो तो तुम्हें फिर सब कुछ अच्छा लगता है, हर क्षण तुम्हें नया लगता है। क्योंकि बाहर के बदलाव कितनी देर टिकेंगे, तुम थोड़ी देर में बदलोगे, पुराने पड़ जाएंगे। तो बाहर के बदलाव थोड़ा सहयोग देते हैं, अधिक सहयोग नहीं देते, लेकिन फिर भी वो उपयोगी हैं। उनके साथ भी प्लेफुल होंगे, उनके साथ भी अपना काम करेंगे। ध्यान की पद्धतियां हैं, वो भी तुम्हारे लिए यही स्थिति उत्पन्न करती हैं, अचानक एक नई स्थिति। तुम अपने रूटीनी जीवन के ढर्रे में चल रहे थे, तुम अलग ढंग से बैठ रहे थे, अलग ढंग से उठ रहे थे, एक मैकेनिकल था। तुम यहाँ आते हो, एक विशेष ढंग से बैठते हो, तुम्हारी सारी स्थिति बदल जाती है, सांस लेने का ढंग बदल जाता है, बैठने का ढंग, तुम्हारे मन के लिए एक नई स्थिति पैदा हो गई। उस नई स्थिति में मन को एडजस्ट करने में थोड़ा वक्त लगता है और उस वक्त में ही वो ऊर्जा अंतर्मुखी हो जाती। और इसके लिए कई जगह कई संबुद्ध मित्रों ने बहुत बहुत प्रयोग किए इस नई स्थिति को पैदा करने के लिए। कुछ चीजों को तो तुम समझ पाओगे, कुछ चीजों को तुम नहीं समझ पाओगे। जैसे भारत में ऐसे बहुत से महान संत हुए जिनके पास तुम जाओगे तो वो अचानक अजीबोगरीब व्यवहार कर देंगे। अब ये मत समझना अजीबोगरीब व्यवहार करने वाला व्यक्ति महान संत होता है। बातों को बहुत संवेदनशीलता और गंभीरता से समझेंगे, उसको ट्विस्ट नहीं करेंगे, नहीं तो फिर अर्थ का अनर्थ हो जाएगा। तो कई ऐसे संत हुए जिनके पास तुम जाओगे तो उनकी महानता की ख्याति चारों तरफ है, और अचानक तुम तो श्रद्धा से भर के हाथ जोड़ के बैठे हुए हो, वो खड़े होंगे तुम्हें गालियां देने लग जाएंगे। तुम सोच के गए थे वो तुम्हें प्रेम से बिठा लेंगे और वो तुम्हें भगा देंगे, दौड़ा लेंगे, तुम्हारे पीछे पड़ जाएंगे। तुम्हें लगेगा ये क्या है। अब पहली चीज की वो संत, उसके पास एक ऊर्जा का शिखर है। बनारस में बहुत प्रसिद्ध संत थे तैलंग स्वामी, उनके पास अक्सर ऐसे अनुभव घट जाते थे। शिरडी के साईं बाबा थे, उनके साथ मेहर बाबा के गुरु थे, वो भी वो थोड़े ऐसे विचित्र संतों में से थे। हालांकि मैं ऐसे संतों की व्यवस्था से संबंध नहीं रखता हूं, क्योंकि मैं मानता हूं कि स्ट्रेंजनेस पैदा करने के और रिफाइंड मेथड्स भी हैं और कल्चर्ड इवॉल्व्ड मेथड्स भी हैं। टेक्नोलॉजी अब ज़्यादा एडवांस हो गई है तो पुरानी टेक्नोलॉजी से काम नहीं लेना, लेकिन ऐसा भी होता था। फिर zen दर्शन, zen दर्शन में zen मास्टर्स अजीबोगरीब चीज़ें किया करते थे इस ऊर्जा के जागरण के लिए। अब दो स्थितियां हैं, एक तो ऊर्जा का वातावरण हो सघन इंटेंस, और अचानक तुम्हारा मन टूट जाए, जैसे तुम एक खास मन से आ रहे हो, मन तुम्हारा बोझिल है तो तुम बोझिल मन लेकर ही बैठे हो, तुम्हारे ऊपर दुख की परत है तो तुम उसको लेकर ही बैठे हो। कभी कभी क्या है कि बोलते बोलते कोई संबुद्ध मित्र बोल रहा है और तुम थोड़ी देर के लिए भूल जाते हो सब कुछ, अपनी उस स्थिति को भूल जाते हो, और उसी समय कोई ऊर्जा दौड़ पड़ती है अंदर, उसी समय कोई शांति तुम्हारे अंदर उभर आती। अब मैं इसी डिवाइस का उपयोग करता हूं, ये लेटेस्ट टेक्नोलॉजी, कि मैं शब्दों के उपयोग से तुम्हें उस स्थिति में लाता हूं कि तुम थोड़ी देर के लिए बाहरी चीजें भूलते हो और शब्दों पर ठहर जाते हो, और अचानक एक शांति, एक ऊर्जा तुम्हारे अंदर दौड़ जाती, एक जागरण तुम्हारे अंदर घट जाता। क्योंकि तुम अगर उन्हीं बातों को सोचे चले जा रहे हो, उन्हीं भाव दशाओं में बैठे हो, तो तुम उनमें घिरे रहोगे। zen मास्टर्स वो डंडा भी रखते थे अपने पास। तुम पूछने गए हो कि कैसे ध्यान में उतरूं, कोई विधि बता दें, और वो मास्टर उठा के डंडा आपके सिर पे मार देगा। थोड़ी देर के लिए तुम अचकचा जाओगे, तुम्हें समझ में नहीं आएगा ये क्या हुआ, तुम्हारे मन की धारा टूट जाएगी और तुम जाग जाओगे। तो zen मास्टर्स ने तो ऐसे बहुत सारे उल्टे सीधे उपद्रवी प्रयोग किए कि कभी साधक को उठा के खिड़की से बाहर फेंक दिया जाएगा, कभी तुम ठंडक में गए हो तुम्हारे ऊपर बर्फीला पानी डाल दिया जाएगा, कभी तुम जा रहे हो तुमसे वो बरसों बात ही नहीं करेगा वो गुरु, तुम उसके पास जाके बैठो, सबसे तो बात कर रहा है, तुम उससे मुखातिब होते हो, वो तुमसे बात ही नहीं करता। अब वो किसी से बात नहीं करता तो ये बात तो तर्कसंगत थी, सबसे बात करता तुमसे बात नहीं करता तो तुम्हें थोड़ा धक्का लगता है, एक स्ट्रेंज सिचुएशन पैदा होती और तुम्हारे अंदर कुछ जागरण पैदा होता है। कभी कभी इन सारी चीज़ों का उपयोग अगर तुम ऐसे अपने जीवन में करना चाहो इस ऊर्जा के लिए, तुम्हें इसलिए बातें बता रहा हूं कि तुम्हारे आसपास इतना उपद्रव है, तुम्हारे संबंधों में, तुम्हारे व्यापार में, तुम्हारे कार्यालय में तरह तरह के डिजाइनर लोग हैं, अजीब अजीबो गरीब लोग हैं जो तुम्हारी शांति को तोड़ने के लिए सदा तैयार है। अब लोगों की समस्या यही है कि उनसे कैसे व्यवहार करें, तुम्हारा कोई जोर नहीं, उन पे तुम कुछ कर नहीं सकते। अब यहां पर तुम इन सारी पद्धतियों को, इन प्राचीन भारतीय संबुद्ध मित्रों की पद्धतियां, जैन मास्टर्स की पद्धतियां, इन सबको ले आओ और जागने की कोशिश करो। बस तुम अपने ऊपर लौटे हो, तुम जागे हो, तुम घर लौटते हो और तुम्हारी पत्नी तुमसे लड़ना शुरू कर देती है। अब तुमने इसको एक ज़ेन डिवाइस की तरह से लिया, तुम शांत हो, जागे हुए हो, और वो चीख चिल्लाहट गुजर रही है तुम्हारे कान से। तुम देखोगे अंदर से कोई ऊर्जा जाग गई है, कोई मुस्कुराहट उठाई है, तुम हल्के हो गए हो। या तुम घर में बैठी थी पूरी शांति से, तुम्हें उम्मीद थी कि वो आ रहा होगा, तुम्हारा पति ऑफिस से, अपने शॉप से अच्छे से प्यार से बात करेगा, और वो कुछ नहीं, प्यार तो दूर रहा, सारी बात ही गड़बड़ हो गई। अब सामान्य व्यवहार क्या है कि तुम उलझ जाती हो, एक शब्द फिर तुम्हारा शब्द, फिर क्रिया प्रतिक्रिया, एक्शन रिएक्शन, और घर का पूरा वातावरण थोड़ी देर के लिए बोझिल हो जाता है। थोड़ा सा मेडिटेटर बने। मेडिटेटर का मतलब आंख बंद करके सांसें लेना नहीं है, कुछ खास आसन और स्थितियां, ये सब सर्कस नहीं है ना Meditation का मतलब। Meditation एक बहुत ही डीप अंडरस्टैंडिंग है। तो तुम अपने अंदर लाओ। तुम अगर शांत प्रतीक्षा में हो, तुम्हारे अंदर प्रेम की तरंगें हैं, आने दो उसे। वो कैसे भी बात करता है, कैसे भी भंगिमा करता है, तुम अपने अंदर जाग जाओ। तुम देखोगे कि वो बातें दूर पड़ी रह गई हैं और तुम्हारे अंदर से कोई ऊर्जा जाग रही। तुम्हें जो उम्मीद थी कि किसी के साथ होकर तुम्हें कोई खुशी मिलेगी, अब वो खुशी तुम्हारे अंदर से ही पैदा हो रही, अकारण। Kundalini के जागरण का एक ही अनुभव है कि अकारण तुम आनंदित हो जाते हो। ये घर की स्थितियां, बाहर कभी कोई तुम्हें अचानक भला बुरा कह दे, कभी आवश्यक हो तो तुम प्रतिक्रिया कर सकते हो। ऐसा नहीं कह रहा हूं कि तुम बिल्कुल रोबोट बन जाओ या तुम किसी भी बात का प्रतिरोध ना करो। जहां आवश्यक हो प्रतिरोध कर सकते हो, लेकिन कभी किसी ने कुछ कहा और तुम प्रभावित हो गए, तुम्हारा मन विषाद में चला गया, तुम डिप्रेस्ड हो गए, यहां पर तुम इस स्ट्रेंज डिवाइस को रिमेंबर करो। बातें हैं, तुम दूर खड़े रह गए हो, मुझे भी याद कर लो, तुम मेरे साथ बैठे हो, अगर तुम्हें यहाँ पर अच्छा लग रहा है, आनंद का अनुभव हो रहा है, और तुम्हें कोई गाली दे रहा है कहीं बाहर, या तुम्हें अपमानजनक बातें कह रहा है या ऐसी दृष्टि से देख रहा है, तो तुम उस समय किसी संबुद्ध मित्र को भी अपने बीच ले आओ। थोड़ा अपना मेमोरी सेटअप चेंज करो और तुम देखोगे कि वो बातें दूर पड़ी रह गई हैं और कोई नया केंद्र सक्रिय हो गया है। ऐसी ही कोई भी स्ट्रेंज सिचुएशन, जन्म, मृत्यु, कोई हादसा, कोई दुर्घटना, किसी चीज की हानि, कुछ अचानक मिल जाना, किसी प्रिय से वियोग और किसी प्रिय से संयोग, किसी अप्रिय से मिलना, कोई भी स्थिति हो सकती है। तुम हर स्थिति का उपयोग कर सकते हो इस ऊर्जा के जागरण के लिए, अगर तुम इस बात को स्मरण रखो कि अपने ऊपर लौटना है और अपने अंदर जागे रहना है, तो हर स्थिति सहयोगी बन जाएगी। हर स्थिति सहयोगी बनती ही है वस्तुतः। जैसे तुम्हारे हाथ में कोई बड़ी तुम्हारी प्रिय चीज थी, तुम उसे बहुत पसंद करते थे, तुम्हारा उससे बड़ा भावनात्मक लगाव था, और तुम देखो अचानक तुम्हारे हाथ से वो चीज छूटती है और वो टूट कर बिखर जाती है। तो सामान्य प्रतिक्रिया तुम्हारी यही होगी कि तुम बहुत दुखी हो जाओगे, अंदर तुम्हारे एक दुख की लहर उठेगी। अब दुख की लहर को उठने के लिए क्या चाहिए? क्या चाहिए? दुख की लहर को उठने के लिए भी तो ऊर्जा चाहिए। वो ऊर्जा की लहर सक्रिय हो गई है जो दुख के रूप में तुम्हारे ऊपर काम करने वाली है। तुम बस ठहर जाते हो और अपने अंदर उस उठती हुई लहर को देखने लगते हो, तो वही ऊर्जा की लहर जो दुख में ट्रांसलेट होने वाली थी, अब तुम्हारे भीतर ऊर्जा के एक नए अनुभव में ट्रांसलेट हो जाती है। तुम्हें अचानक किसी पर क्रोध आ रहा है, प्रयोग करना हालांकि थोड़ा मुश्किल होगा, लेकिन फिर भी कोशिश करना। तो थोड़ा उस बेचारे के ऊपर से ध्यान हटाना और लौट जाना अपने कमरे में, सिटकनी बंद करना, थोड़ी देर आंख बंद करके चुपचाप बैठ जाना। क्रोध की लहर उठी है तो ऊर्जा की लहर ही उठी है। तुम उसे दूसरे से जोड़कर देखोगे कि उसके कारण उठी है तो तुम चूक जाओगे। वो लहर उठी है, उस लहर का उपयोग कर लो तो वो ऊर्जा अंतर्मुखी हो जाएगी, आंतरिक केंद्रों की ओर तुम्हें ले जाएगी। तुम हैरान रह जाओगे कि इन छोटी छोटी बातों से भी ध्यान घटता है। इन व्यर्थ की बातों से तुम्हें तो लगता था कि ध्यान कहीं मंदिर में, कहीं आश्रम में, कहीं किसी गुरु के पास घटता है। ध्यान तो हर जगह घट सकता, हर स्थिति में, हर परिस्थिति में।